नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। रुद्राक्ष जिसको पहनने से, धारण करने से धन की कमी कभी नहीं होती। अगर आप अपनी राशि के अनुसार रुद्राक्ष धारण करें तो ये सर्वोत्तम माना गया है। लेकिन रुद्राक्ष को लेकर कुछ नियम हैं। पहले हम उन बातों को समझ लेते हैं क्योंकि वो जानना बहुत आवश्यक है। अगर आप गलत तरीके से रुद्राक्ष धारण करते हैं तो फिर मुश्किल में पड़ जाएंगे। तो सनातन धर्म में रुद्राक्ष का बहुत ही पवित्र माना गया है और वैसे तो चौदह मुखी रुद्राक्ष तक पाए जाते हैं एक मुखी से। इसके अलावे गौरी शंकर रुद्राक्ष और गणेश रुद्राक्ष भी पाए जाते हैं। अगर इसे धारण किया जाए तो विशेष सफलता मिलती है। माना जाता है कि रुद्राक्ष धारण करने से अकाल मृत्यु आपको छू भी नहीं सकता और शत्रुओं से भी रक्षा होती है। तो वैसे तो बहुत सारे लोग रुद्राक्ष धारण करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, मंत्र जप करने के लिए माला यूज करते हैं, धारण भी करते हैं। रुद्राक्ष दरअसल एक पेड़ का फल की गुठली है जिसका औषधि और आध्यात्मिक दोनों ही महत्व है और माना जाता है कि रुद्राक्ष भगवान शिव के आंसुओं से पैदा हुए थे और इसको धारण करने से शिव जी की विशेष कृपा बरसती है और साथ ही रुद्राक्ष पहनने की सावधानियां भी हैं। देखिए, रुद्राक्ष को जब भी आप धारण करें तो लाल या पीले रंग के धागे में ही धारण करें। इसको आप किसी भी माह के पूर्णिमा, अमावस्या या फिर सोमवार के दिन धारण कर सकते हैं। रुद्राक्ष एक, सत्ताईस, फिफ्टी फोर यानी कि चौवन या एक सौ आठ की संख्या में धारण करने का विधान है। आप एक या धारण कर सकते हैं या फिर सत्ताईस या चौवन या एक सौ आठ, तो ज़्यादा अच्छा होगा आप एक ही धारण करें। ये भी इसके पीछे एक वैसे कहानी भी है, उसको बारे में हम बाद में बताएंगे। लेकिन इसके धारण करने के बाद रुद्राक्ष को आप मांस मदिरा का सेवन नहीं कर सकते। अगर आपको खाना है नॉनवेज, अल्कोहल का सेवन करना है तो रुद्राक्ष को आप उतार कर रख दें और अगले दिन स्नान करने के बाद धारण कीजिएगा। रुद्राक्ष को धातु के साथ धारण करना और भी अच्छा होता है। अगर आप सोने चांदी के साथ धारण करें, चाहे तो तांबे के साथ भी धारण कर सकते हैं तो अच्छा है, लेकिन किसी दूसरे व्यक्ति की धारण की भी रुद्राक्ष की माला भूल कर भी ना पहने और सोते समय भी रुद्राक्ष को उतार कर आप रख दें फिर सोएं, तो ये बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि रुद्राक्ष धारण करके नहीं सोना चाहिए। अब देखिए, लाभकारी फायदे क्या होते हैं रुद्राक्ष के। अगर आप शीघ्र विवाह के लिए प्रयासरत हैं, विवाह नहीं हो पा रहा, तब दो मुखी रुद्राक्ष या गौरी शंकर रुद्राक्ष का प्रयोग करें, धारण करें।
विद्यार्थी हैं, शिक्षा और एकाग्रता के लिए पंचमुखी रुद्राक्ष आप धारण कर सकते हैं। अच्छे स्वास्थ्य के लिए, लंबी आयु के लिए आप एक मुखी या ग्यारह मुखी रुद्राक्ष धारण करें। नौकरी की बाधाओं से बचने के लिए आप तीन मुखी रुद्राक्ष का को धारण करने का प्रयास करें। किसी भी तरह का बुरी आदत है उससे मुक्ति पाने के लिए, छुड़ाने के लिए पंचमुखी रुद्राक्ष सर्वश्रेष्ठ रहेगा। और अगर इस रुद्राक्ष में बीच में एक मुखी रुद्राक्ष हो तो और अच्छा। भक्ति के लिए भगवान की भक्ति करते हैं तो ग्यारह मुखी रुद्राक्ष धारण करना सर्वोत्तम होता है। आपके लिए एक विशेष प्रयोग, अगर आप रुद्राक्ष घिस कर तिलक लगाएं तो आपका तेज और सौंदर्य दोनों में वृद्धि होती है। तलवों और माथे पर रुद्राक्ष घिस कर लेप लगाया जाए तो मानसिक शांति मिलती है, बड़ा से बड़ा टेंशन से राहत मिलती है। रुद्राक्ष पहनने से तनाव भी दूर होता है। लेकिन जैसा कि हमने आपसे वादा किया कि आप अपनी राशि अनुसार रुद्राक्ष धारण करेंगे तो मुश्किलें कम हो जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे मेष राशि की। अगर आपकी राशि मेष है तो आपको तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। तीन मुखी रुद्राक्ष अग्नि और तेज का स्वरूप है। अगर आपकी राशि वृषभ है तब आपको छह मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। इसको भगवान कार्तिकेय का स्वरूप माना जाता है। अगर आपकी राशि मिथुन है तो आपको चार मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए, जिसे ब्रह्मा जी का स्वरूप माना जाता है। अगर आपकी राशि कर्क है तो आपको दो मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। दो मुखी रुद्राक्ष अर्धनारीश्वर का स्वरूप माना जाता है। अगर आपकी राशि सिंह है तो आपको एक मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। आपके लिए ये उत्तम होगा, क्योंकि एक मुखी रुद्राक्ष शिव जी का स्वरूप माना गया है। अगर आपकी राशि कन्या है तब आपको चार मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। चार मुखी रुद्राक्ष ब्रह्मा जी का स्वरूप माना जाता है। अगर आपकी राशि तुला है तब आपको छह मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। भगवान कार्तिकेय का स्वरूप माना गया है छह मुखी रुद्राक्ष को। अगर आपकी राशि वृश्चिक है तब आपको तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। तीन मुखी रुद्राक्ष अग्नि और तेज का स्वरूप है जो आपको सूट करेगा।
धनु राशि। धनु राशि वालों को पांच मुखी रुद्राक्ष धारण करना सर्वोत्तम माना गया है। इसको कालाग्नि भी कहते हैं। तो धनु वालों के लिए कालाग्नि रुद्राक्ष यानी पांच मुखी रुद्राक्ष उत्तम है। मकर राशि वालों के लिए सात मुखी रुद्राक्ष धारण करना सर्वोत्तम माना गया है। यह सप्तमातृका तथा सप्तऋषियों का स्वरूप माना जाता है। कुंभ राशि वालों के लिए भी सात मुखी रुद्राक्ष धारण करना उत्तम है। यह सात सप्तमातृका तथा सप्तऋषि का स्वरूप है। तो आप मकर और कुंभ वाले सात मुखी रुद्राक्ष धारण करेंगे। मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए पांच मुखी रुद्राक्ष धारण करना बढ़िया रहता है, जिसको हम कालाग्नि भी कहते हैं। देखिए, रुद्राक्ष धारण करने से धन बढ़ता है, बुद्धि तेज होती है, अच्छा स्वास्थ्य का वरदान मिलता है, लाइफ में कभी भी धन संपत्ति की कमी नहीं होती, ऐश्वर्य भरा जीवन जीते हैं, आयु लंबी होती है, शत्रुओं पर विजय प्राप्त होती है और रोगों से, पापों से मुक्ति मिलती है, सौभाग्य की प्राप्ति होती है। वैसे आपका सवाल ये भी होगा कि रुद्राक्ष धारण क्या कहाँ करें? आप गले में या बाह में या कलाई में धारण कर सकते हैं, लेकिन अपनी राशि के अनुसार अगर रुद्राक्ष धारण करते हैं तो वो सर्वोत्तम होता है। तो भगवान शिव की असीम कृपा प्राप्त होती है अगर आप रुद्राक्ष धारण करते हैं तो। पौराणिक, जैसे हमने कहा, कथा के अनुसार शिव जी के आंसुओं से रुद्राक्ष की उत्पत्ति मानी गई है, इसलिए इसे सबसे ज़्यादा पवित्र माना गया है। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखें। धन्यवाद।